हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे KVS PGT हिंदी के पाठ्यक्रम में लगा हुआ एक टॉपिक कोडिंग, कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग, जिसको कि हिंदी में कोड व्यत्यय और कोड सम्मिश्रण के नाम से जाना जाता है। और इस टॉपिक को जब भी आप सिलेबस में देखे होंगे तो थोड़ा सा आपको घबराहट हुई होगी कि आखिरकार इसका मतलब क्या है। तो उसी चीज़ को हम इस वीडियो लेक्चर में देखने का प्रयास करेंगे। मैं आगे बातचीत करूं इसके पहले मैं आप सभी का आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि मैं किसी भी तरीके से आप सभी को मोटिवेट करता हूं तो आप सभी भी मुझे मोटिवेट करते हैं, सकारात्मक कमेंट्स करते हैं, जिससे कि मेरे अंदर लगातार निडरता आती जा रही है और खुलकर जो एक मार्गदर्शक को चाहिए, क्योंकि प्रिय विद्यार्थियों आप सभी जानते हैं कि मैं पैसे के लिए नहीं आया हूं, बल्कि मेरा ये पैशन है और पैशन के थ्रू मैं काम करता हूं। अभी तो मैं तीस ही क्रॉस किया हूं और जब तक सांस चलती रहेगी और मन काम के लिए प्रेरित करता रहेगा तब तक मैं आप सभी से जुड़ा रहूंगा। तो लगातार बने रहिए और कैसे पैशन से कोई चीज़ पाई जाती है आ, उसको भी आप देखते रहिए। तो आप सभी लगातार कम्युनिटी सेक्शन में जो भी मैं स्टोरीज लिखता हूँ, जो भी आप सभी के लिए बातें लिखता हूँ, आप लोग मन लगाकर उसको पढ़ते हैं, उसे सहमति असहमति व्यक्त करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और तमाम वीडियो लेक्चर देखने के बाद आप कमेंट्स भी करते हैं, वो भी मेरा मनोबल बढ़ाता है। तो इसीलिए मैं हर दृष्टि से चाहता हूं कि कुछ भी टॉपिक हो जो कि आपके लिए कठिनाई पैदा कर रही हो, उसे जरूर हम डिस्कस करें, ठीक है। तो कोड स्विचिंग क्या है, कोड सम्मिश्रण क्या है, ये केवल शब्दों का यहाँ पर वाकजाल आप देख रहे हैं, बहुत डरने की जरूरत नहीं है। आमतौर पर हम अपने व्यवहारिक जीवन में इन सारे शब्दों का प्रयोग करते भी हैं, स्विचिंग का प्रयोग करते हैं, मिक्सिंग का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो कोड और स्विचिंग, कोड मिक्सिंग क्या है, इसके बारे में हम चलते हैं, देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इनका संबंध भाषा से है, क्योंकि मनुष्य आपस में अपने भावों और विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करते हैं वह भाषा कहलाती है। जो चीजें हम, चाहे वो अपने भाव हों चाहे विचार हों, उनको अभिव्यक्त करने के लिए किसी न किसी भाषा का प्रयोग करते हैं और ये ध्वनि संकेतों के माध्यम से चीजें चलती रहती हैं। और ये जो माध्यम है ये दो प्रकार के हो सकते हैं, कोड सम्मिश्रण, कोड व्यत्यय, code mixing, code switching. Mixing का मतलब है मिश्रण, सामान्य अर्थ आपके दिमाग में आ रहा होगा, और स्विचिंग का मतलब है स्थानांतरण, ठीक है। आप अपने घर में बिजली के इलेक्ट्रिक बोर्ड भी रखे होंगे, वहां पर स्विच इत्यादि का प्रयोग करते होंगे। घर में मिक्सिंग भी रखे होंगे, जब किचन रूम में आप देखेंगे तो वहां पर भी। तो एक तरीके से जब किसी चीज को मिश्रित किया जाता है तो मिक्सिंग हो गया, जब किसी चीज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है तो वो स्विचिंग हो गया। तो ये काम भाषा में भी होता है, ठीक है। तो उसी के संदर्भ में यहाँ पर ये बातें कही गई हैं।
आगे हम देखते हैं कि आखिरकार कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग है क्या। इसका सामान्य रूप से देखें तो प्रायः दो भाषा बोलने वाले बालकों या छात्रों में देखा जाता है। यहाँ पर बालकों और छात्रों तो लिख दिया गया है, यहाँ पर मनुष्यों को भी रखा जा सकता है, ठीक है। लेकिन ये लेक्चर्स क्योंकि विद्यार्थियों के दृष्टिकोण में है तो उनसे जुड़ने के लिए इन शब्दों का प्रयोग कर दिया गया है। यानी कि कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग का प्रयोग दो भाषा बोलने वाले बालकों या छात्रों में देखा जाता है, जहां वे परिस्थिति के अनुसार एक भाषा से दूसरी भाषा में स्थानांतरित कर जाते हैं, यानी परिस्थिति के अनुसार अपनी प्रतिक्रिया करते हैं कि उन्हें किस भाषा में बोलना है या दोनों भाषाओं का मिश्रण करके वार्तालाप करना है। इसका आप बहुत सामान्य उदाहरण देखेंगे, जब आप किसी यात्रा में रहते हैं तो वहां पर कई व्यक्ति खड़ी बोली में बोलते हैं, इसके बाद कई व्यक्ति जो हैं अंग्रेजी मिश्रित हिंदी में भी बोलते हैं और कुछ तो अपनी मातृभाषा में बोलते हैं। तो स-, जाहिर सी बात है कि जो जिस भाषा में बोल रहा है, जानने के लिए ये तीनों भाषाएं सब थोड़ा बहुत जानते ही हैं, ठीक है। जो पढ़ा लिखा है वो खड़ी बोली में प्रयोग करता है, जो और अच्छा से पढ़ा लिखा है वो इंग्लिश यानी हिंदी अंग्रेजी मिश्रित, अ, शब्दों का प्रयोग करता है, जो कम पढ़ा लिखा है वो मातृभाषा का प्रयोग करता है। तो अगर कोई मातृभाषा में बातचीत कर रहा है तो जाहिर सी बात है कि जो ये खड़ी बोली और इंग्लिश शब्दों का प्रयोग करने वाले लोग होते हैं उनको भी अगर वो जानते हैं मातृभाषा में तो उसी में बोलना चाहिए। तो ये कहीं ना कहीं कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग की तरफ ही संकेत किया जा रहा है। आपको अपने दिमाग में यही रखना है कि कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग का प्रयोग दो भाषा बोलने वाले लोगों के संदर्भ में किया जाता है और इसका प्रयोग वे तब करते हैं परिस्थिति के अनुसार, जब उनको लगता है कि कोड स्विचिंग करना चाहिए, जब उनको लगता है कि कोड मिक्सिंग करना चाहिए, तो वो परिस्थिति के अनुसार अपने वार्तालाप में इसका प्रयोग करते हैं। तो उम्मीद है कि मोटे तौर पर आप कोड स्विचिंग और कोड, अ, मिक्सिंग को समझ गए होंगे। आगे और कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझें तो सबसे पहले हम बात करते हैं कोड स्विचिंग के ऊपर। कोड स्विचिंग का अगर सामान्य अर्थ हम देखें तो क्या है कि जब सामाजिक संदर्भ में या किसी से संवाद करते समय आवश्यकता के आधार पर व्यक्ति एक भाषाई कोड यानी एक भाषा या बोली से दूसरी भाषा में बोलने लगता है तो इसे कोड स्विचिंग कहा जाता है। ठीक है, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जब भी कोई व्यक्ति किसी समाज में रहता है या सामाजिक संदर्भ में या कहीं पर संवाद करता है तो आवश्यकता के आधार पर एक भाषा कोड से जब दूसरे भाषा कोड में बोलने लगता है यानी कि स्थानांतरित हो जाता है तो उसको कोड स्विचिंग कहा जाता है।
दूसरा इसका पॉइंट है कि यदि एक भाषाई कोड या एक भाषा बोली से दूसरी भाषा में स्थानांतरण प्रक्रिया कहा जा सकता है। इसमें वक्ता अपने विचार को एक भाषा से दूसरी भाषा में परिवर्तित करता है। यह सब आवश्यकता अनुसार या परिस्थिति के अनुसार किया जाता है। इसमें किसी मुख्य विचार को एक भाषा से दूसरी भाषा में बहुत लोगों को बताने हेतु अनौपचारिक भाषा माध्यम में परिवर्तित किया जाता है। तो ये क्या हो गया? कोड स्विचिंग हो गया। उदाहरण के लिए मैं अगर उदाहरण दूं तो मान लीजिए कोई बालक है जो हिंदी और मराठी दोनों भाषा जानता है, तो वह आवश्यकता के अनुसार हिंदी से मराठी और मराठी से हिंदी में बोलता है। यही क्या है? कोड स्विचिंग है। क्योंकि कई लोगों को आपने देखा होगा, आपके एरिया में बहुत सारे लोग होंगे जो मुंबई गए होंगे और जब दोबारा वो वापस आते हैं तो कहीं न कहीं मराठी भाषा का प्रभाव लेकर आते हैं, थोड़ा बहुत उनके ऊपर प्रभाव रहता है। बहुत दिनों के बाद वापस आते हैं गांव तो आप देखते हैं कि एक दो दिन तक उनको लगता है कि मराठी ज़्यादा प्रभावित की है, लेकिन फिर धीरे धीरे वो अपनी मातृभाषा हिंदी इत्यादि में भी बोलना शुरू कर देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कोड स्विचिंग में क्या है कि कोई व्यक्ति एक भाषा से दूसरी भाषा में जब बोलने लगता है, ट्रांसफर हो जाता है, तो वो कोड स्विचिंग कहलाता है। और उदाहरण देकर हमने बताया कि मान लीजिए कोई बालक है जो हिंदी और मराठी दोनों भाषा बोलता है, लेकिन वह आवश्यकता के अनुसार कहाँ हिंदी बोलना है, कहाँ मराठी बोलना है, कहाँ दोनों में स्विच करना है, उसको बहुत अच्छे से जानता है। तो ये क्या हो गया? कोड स्विचिंग हो गया। यहाँ पर मराठी के स्थान पर पंजाबी, बांग्ला, गुजराती, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, मलयालम कोई भी भाषा हो सकती है। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से रखकर इसको समझिए। मेन बात है कि आप कोड स्विचिंग को समझें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा और उदाहरण तो चेंज होते रहते हैं। चलते हैं, हम बात करते हैं हम कोड मिक्सिंग के ऊपर। मिक्सिंग का मतलब ही समझ रहे हैं कि मिश्रण से है। यहाँ पर जब एक वाक्य के अंदर ही दूसरी भाषा के शब्दों का प्रयोग होता है तो उसे कोड मिश्रण, और जब एक भाषा कोई वाक्य बोलने या लिखने के लिए अगला पूरा वाक्य दूसरी भाषा का होता है तो उसे कोड परिवर्तन कहते हैं। तो कोड परिवर्तन पर तो हमने बात कर लिया आ, पहले ही कोड स्विचिंग के तहत, लेकिन कोड मिश्रण के बारे में बात करें, सम्मिश्रण के बारे में, तो इसका मतलब है कि जब एक वाक्य के अंदर ही दूसरी भाषा के शब्दों का प्रयोग होता है तो उसे कोड मिश्रण कहते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं, आमतौर पर हम अपने व्यवहारिक जीवन में बोलते रहते हैं कि मैं संडे को मार्केट जाऊंगा, मैं संडे को कपड़ा धुलूंगा, मैं संडे को आ, कुछ करूंगा, सिनेमा देखने जाऊंगा, इस टाइप से। तो आप देख रहे हैं कि ये जो वाक्य है इसमें कुछ हिंदी के शब्द हैं, कुछ अंग्रेजी के शब्द हैं, तो ये क्या हो गया? कोड मिश्रण हो गया। आमतौर पर वर्तमान समय में आप देखते हैं कि ज़्यादातर हिंदी और अंग्रेजी दोनों शब्दों का प्रयोग खूब जा, किया जाता है। ठीक है, तो आ, हम कोड स्विचिंग के जगह पे कोड मिक्सिंग का प्रयोग ज़्यादा कर रहे हैं अपने जीवन में। तो उम्मीद है कि आप सभी लोग इन बातों को समझ गए होंगे कि कोड स्विचिंग क्या है, कोड मिक्सिंग क्या है। दोनों को उदाहरणों के माध्यम से भी हमने बताने का प्रयास किया। उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा। अब आप सिलेबस देखेंगे तो आपको बिल्कुल घबराहट नहीं होगी, आपको लगेगा कि ये तो बहुत ही इजी टॉपिक था, कोड स्विचिंग और कोड मिक्सिंग आप किसी को भी बता सकते हैं। तो कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा कि ये आज का वीडियो लेक्चर आप सभी को कैसा लगा। इसी तरीके से लगातार आप पढ़ते रहिए, परीक्षा नज़दीक आ गई है, घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, लगातार इस चैनल से जुड़े रहिए और लोगों को भी इसके बारे में बताइए। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।